आज मैं आपको सुनाऊंगी कहानी मुझे अमीर होना है। अगर आप भी अमीर बनना चाहते हैं तो ये कहानी आपके लिए ही है। एक दार्शनिक था। एक बार एक पंद्रह साल का लड़का इस दार्शनिक के पास आया और कहने लगा, मुझे अमीर होना है, क्या आप इस बारे में मेरी सहायता कर सकेंगे? दार्शनिक बोला, हाँ, लेकिन अमीर होने की क्या तुम्हारी सचमुच इच्छा है? बिल्कुल, इसलिए तो मैं आपके पास आया हूँ, लड़के ने जवाब दिया। यह जवाब सुनकर शायद उस दार्शनिक को संतोष नहीं हुआ, इसलिए उस दार्शनिक ने फिर पूछा, क्या अमीर होने की तुम्हारी तीव्र इच्छा है? वह लड़का फिर उत्साह से बोला, बिल्कुल है, नहीं तो मैं आपके पास क्यों आता? दूसरी बार वही जवाब सुनकर भी वह दार्शनिक रुका नहीं। उसने फिर पूछा, अमीर होने की क्या तुम्हारी अत्यंत तीव्र इच्छा है? वही जवाब तीसरी बार देने में कोताही न बरतते हुए लड़का बोला, है ही, उसके बिना मेरा यहाँ आने का सवाल ही नहीं था। इतना सुनने के बाद दार्शनिक बड़ी शांति से बोला, तो आओ मेरे पीछे आओ। फिर वह दार्शनिक आगे आगे और यह लड़का पीछे पीछे। इस तरह वह दार्शनिक इस लड़के को एक नदी पर ले गया और उससे नदी के बीच में चलने के लिए कहा और स्वयं भी उसके साथ नदी में गया। जब वे नदी की बीच धार में पहुँचे तो उस दार्शनिक ने उस लड़के का सिर पकड़कर उसे पानी में डुबो दिया। लड़के ने कोई विरोध नहीं किया, लेकिन पानी में कितनी देर रहना संभव था? कुछ सेकंड में ही वह लड़का पानी के बाहर आने के लिए खड़ा होने लगा, लेकिन जैसे ही उस लड़के ने ऊपर आने की कोशिश शुरू की, उस दार्शनिक ने उसका सिर कसकर पकड़ा और नीचे दबाना शुरू किया। ऐसा दोनों का चलता रहा। वह लड़का ऊपर आने की कोशिश करता और यह दार्शनिक उसे ऊपर नहीं आने देता, लेकिन ज़्यादा देर नहीं लगी, यह दार्शनिक पूरी शक्ति लगाकर उसे दबा रहा था। फिर भी वह बाहर आए बिना नहीं रहा, वह बाहर आ ही गया।
फिर दार्शनिक उससे बोला, आओ अब मेरे पीछे आओ। और वे दोनों निकले। लेकिन वह लड़का इस समय घबराया हुआ था। शायद उसे लग रहा हो कहाँ आकर फंस गया। लेकिन इस बार वह दार्शनिक उस लड़के को सीधे अपने घर ले गया और बैठने के लिए कहा। फिर बोला, ध्यान से सुनना, तुम्हें अमीर होना हो तो तुम निश्चय ही अमीर हो सकते हो, क्योंकि मनुष्य ही अमीर होते हैं। और मैं तुम्हें मार्गदर्शन करने के लिए तैयार हूँ। तुम मेरे पास कल से आ सकते हो, लेकिन अभी मैंने पानी के नीचे तुमको डुबोया। उस समय पानी के बाहर आने की तुम्हारी जितनी इच्छा थी, उतनी ही इच्छा अमीर होने की हो तभी आना, अन्यथा तुम्हारा आना निरर्थक होगा और मेरे द्वारा किए गए मार्गदर्शन का कोई अर्थ नहीं रहेगा। इतना सुनकर लड़का वहाँ से निकल गया। बाद में वह इस दार्शनिक के पास आया या नहीं, अथवा अमीर हुआ या नहीं, यह मुझे नहीं मालूम। लेकिन अमीर होने के लिए किसकी ज़रूरत है, यह हमारी समझ में आ गया। अमीर होने के लिए अथवा कोई भी चीज़ हासिल करने के लिए सिर्फ इच्छा की ही नहीं, क्योंकि इच्छा तो सभी के पास होती है, ज़रूरत है तीव्र इच्छा की। एक बार मनुष्य की इच्छा यदि तीव्र हो जाए तो उस मनुष्य का निर्धारित लक्ष्य तक पहुंचना निश्चित हो गया। फिर रास्ते में कितनी बाधाएं आ जाएं, वह असंबद्ध बात है। मगर किसी इच्छा को तीव्र करने से पहले, किसी भी बात के लिए पागल होने से पहले यह तय कर लें कि वह चीज़ आपको सचमुच चाहिए। एक बार ही नहीं, बल्कि दो बार, चार बार, दस बार और सौ बार। क्योंकि मनुष्य एक बार किसी चीज़ के लिए पागल हो जाए तो उसे वह चीज़ मिले बिना नहीं रहेगी। फिर बाद में विचार बदलने पर भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए इच्छा की तीव्रता बढ़ाएं और जिद से अपने लक्ष्य के पीछे लग जाएं।